इंडियन टीवी न्यूज देश का तेजी से बढ़ता न्यूज मैटवार्ड नमस्कार मैं हूँ तरण कुमार और आप देख रहे हैं इंडियन टीवी न्यूज इंडियन टीवी न्यूज के सभी दर्सकों से ये अपील है कि कुरोन वारे से एक बार फिर लगातार बढ़ता जा रहा है देज भर में चारों और से बढ़ते हुए आकड़े एक बार फिर लोगों को घरों में कैद करने के लिए आमाता दिखाए दे रहे हैं ऐसे में हम आप से अपील करते हैं कि इस जरूरी होने पर ही गरों से बाहर निकलें गरों से पूरी सुरक्षा के साथ याने की मास्क पहन कर और सेनिटाइज लेकर ही बाहर निकलें और बाहर निकल कर कोरोना नियमों का सक्ती से पालन करें इसके साथ साथ आप अपने आसपास साफ सफाई का ध्यान लगें और आई अब आपको बताते हैं अभी तक की ताज़क खबर खबर 36 गड के राइपूर से है जहां देश की सेवा में तैनार एक जवान जब सेवा निर्वित होकर वे अपने गाउं लोटा तो उसके गाउं में लोटते ही वहां के लोगोंने वंदे मातरम और भारत मा की जैके नारे लगा कर जवान का स्वागत किया बता दे कि इंडियन आर्मी में लगातार 17 साल तक देश की सेवा करने के बाद जवान अपने ग्रह तिल्दा ब्लोग के ग्राम मडी में रहने वाला जवान कमलेश वरमा का परिवार के साथ गाउं ने गाजे बाजे के साथ दीजे की धुन पर नाचे कूरते रैली निकाल क कर स्वागत किया असल में पूरे गाउं में कमलेश ही एक ऐसा जावान है जिनोंने सेनाय में अपने सेवा दी है इसलिए पूरा गाउं उनके स्वागत के लिए इस समारों में शरीक हुआ देश परदेश के हर छोटी बड़ी खबर और हर खबर से अपडेट रहने के लिए देखते रहे हैं इंडियन टीवी निउज नमस्कार